हेलो फ्रेंड्स, Ruby's Cookbook में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिना प्याज लहसुन का बहुत ही स्वादिष्ट फुलगोभी आलू मटर का सब्जी। तो चलिए इसका रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करते हैं। तो देखिए, इसके लिए एक फुलगोभी को छोटा-छोटा पीस में हमने काट कर लिया है और आलू का छिलका उतार के इसको भी मोटा-मोटा पीस में थोड़ा हमने काट कर ले लिए हैं। यहाँ पे एक कटोरी मटर लिए हैं, दो टमाटर, तीन चार हरी मिर्च और थोड़ा सा हमने अदरक लिया है। तो एक कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें फूलगोभी को डालेंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे और इसे हल्का गुलाबी होने तक मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। फूलगोभी को आप इस तरह से फ्राई करके बनाएंगे तो फुलगोभी आलू का सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और फुलगोभी का जो फूल है वो टूटेंगे नहीं, देखने में एकदम खिले खिले रहेंगे। तो देखिए, तीन से चार मिनट में फुलगोभी अच्छे से गुलाबी हो गया है। तो साइड से इस तरह से ऑयल से इस फुलगोभी को निकाल लेंगे। अब उसी ऑयल में हम कट किया हुआ आलू को डाल देंगे और इसे भी हल्का गोल्डन करके हम निकाल लेंगे। आलू थोड़ा फुलगोभी से हार्ड होता है तो इसको अच्छे से चला लेंगे और तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम में ढककर भून लेंगे। मैं इसे एक बार चलाकर फिर से ढक देंगे दो मिनट के लिए। इधर मसाला का तैयारी कर लेंगे। इधर दो जो टमाटर था उसको काट कर हम मिक्सी में डाल देंगे। अदरक, हरी मिर्च को डालेंगे और इसका ढक्कन लगा के इसको बारीक एकदम पीस लेंगे। इधर देखिए आलू भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है और हल्का कलर आ गया है। अब इसे बिना ढके ही एक से दो मिनट अच्छे से गोल्डन कर लेंगे। उसके बाद इसे भी एक प्लेट में साइड से निकाल लेंगे। तो देखिए आलू भी फ्राई हो गया, इसे निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई का ऑयल में हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक सूखे मिर्च, दो तेज पत्ता, इसको फूटने देंगे। उसके बाद हमने जो मसाला को पीस के रखा है उसको यहाँ पे ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पेस्ट मिक्सी का जार में लगा हुआ था तो इसको हम डाल देंगे और एक बार चला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हमने गोलकी पाउडर ऐड किया था, उस वक्त कैमरा बंद हो गया था। उसके बाद इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम में इसको अच्छे से तब तक भूनेंगे जब तक ये मसाले ऑयल रिलीज ना कर दे। तो देखिए इसको लगातार चलाते हुए भूनना है। तीन से चार मिनट में ये मसाले टमाटर अच्छे से भून जाएंगे। तो उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक कटोरी मटर। मटर को ज़्यादा भूनना नहीं है, मटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो एक से दो मिनट इसको भूनेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे फ्राई किया हुआ फूलगोभी और आलू को डाल के मिक्स कर लेंगे। इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम में ढककर इसको पकने देंगे, जैसे मसाले आलू और फूलगोभी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए मसाला अच्छे से फूलगोभी और आलू के साथ मिक्स हो गया है। इसे एक से दो मिनट अच्छे से बिना ढके ही हम चला लेंगे। तो देखिए फूलगोभी आलू अच्छे से भून गया है। तो अब हम यहाँ पे गरम पानी ऐड करेंगे। जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप ऐड कीजिए पानी, और गर्म पानी ही ऐड करें, इससे सब्जी का स्वाद बढ़ता है। इसी स्टेज पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, इससे सब्जी का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। इसके साथ हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला। उसके बाद इसको चला लेंगे और तीन से चार मिनट लो फ्लेम में ढककर पका लेंगे। तो देखिए तीन से चार मिनट बाद टेस्टी टेस्टी फूलगोभी आलू मटर का सब्जी बनकर तैयार है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारा धनिया पत्ता। उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम एक बोल में सर्व कर लेते हैं। इसे आप रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा कोई भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और इस तरह से आप फूलगोभी आलू का सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। अगर आपको ये फुलगोभी आलू मटर की सब्जी का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.